19 में 3.5 प्रतिसत परिवारों को भी स्वच्छ जल मिलता था मोदी जिने आगे बढ़ाया मगर अब भी 23 प्रतिसत लोग छुट गए हैं मैं ओरिस्था की माताओं को कह कर जाता हूँ बात पा सरकार बना दो एक जुन के बाद हर घर में नल से जल देने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार करीगी भाईो बेनो मुझे बताओ मैं तो गुजराच से आता हूँ देश के दूसरे हिसे से आता हूँ मगर ओरिस्था के उपर जैसे ही मेरा हवाई जा जाता है प्रभू जगन्नात को मेरा सर जूब जाता है समगर देश की जनता महाप्रभू का असिर्वात मक्ती है और ओडिया में ओडिसा में नभीन बाबू की सरकार इसको परियतन स्थल बनाने में पड़ी है मैं आज आपको कहता हूँ परिक्रमा प्रकल्प के नाम पर मठ मंदीर दोड़े महाप्रभू के चारो द्वार खुलते नहीं है बगतों को तकलीप होती है मैं आज वादा करकर जाता हूँ हमारा मुख्यमंत्री सपट लेकर उसी दिन महाप्रभू के मंदीर के चारो द्वार खोल देगा इसको खोल जाता हूँ भायो बेनो जगनात की मूर्ती को अपमानित किया जा रहा है और उसके रत्न बंडार की चावियों पर विवाद होता है भायो बेनो मुझे बताओ महाप्रभू का रत्न बंडार सुरक्सित रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए मैं आज कहना चाहता हूँ नवीन बाबु को अगर आप में जरा भी जाग रुकता है तो मुझे बताइए रत्न बंडार की ओरिजिनल चाविया कहा है डूप्लिकेट चाविया किस ने बनाई डूप्लिकेट चावियों से रत्न बंडार खोला गया या नहीं खोला गया उसकी जाच रिपोर्ट का क्या होगा आपकी सरकार किसको बचाना चाहती है ये महाप्रभु का जरत्न बंडार न केवल उत्कल प्रदेश देश बर में दुनिया बर में महाप्रभु के भक्तों का स्रद्धा का कैंद्र है उसमें पारदर सिता आने चाहिए भायो बेनो मैं आपको वादा करकर जाता हूँ महाप्रभु के रत्न बंडार के जाच रिपोर्ट का खुला सा हम छे दिन के अंदर कर देंगे सरकार बनने के छे दिन भायो बेनो आसका की प्रत्यासी हमारी बेहन खड़ी है हमारे दो विदान सभा प्रत्यासी करे सरकार बने तो इनको चलानी चाहिए या अप्षरों ने चलानी चाहिए जरा जोर से बोलो किसको चलानी चाहिए आपने नवीन बाबु को चुना मगर नवीन बाबु सरकार चला रहे है क्या अरे जोर से बोलो चला रहे है यहाँ पर बाबु के हाथ में राज है अरे नवीन जी बाबु के हाथ में देना था तो कोई ओडिया बाबु के हाथ में देते भईया बाहर के हाथ में क्यों और यह नवीन बाबु की सरकार में यह महान ओडिया भासा संस्कुर्दी साहित्य जिसके लिए अनेक लोकों ने संगर्ष किया मदुसुदन जी का संगर्ष अत्पूरा देश याद करता है भायो बेनो वो महान ओडिया भासा संस्कुर्दी और साहित्य पर यह अफसर साही ने सवाल या निशान लगाने का काम किया है मैं आपको कहकर जाता हूँ एक तारिक को कमल फूल की सरकार बनाओ हम ओडिया भासा को अगले एक हजार साल तक जिन्दा रहे एसा लंबा आईश्यो देने का काम भारतिय जनता पार्टी के भायो बेनो वन नेशन वन डेशन कार्ट यह असका से लाखो युवा देश भरवे रोजगारी के लिए जाते उनको वहाँ सस्तानाज मुपतनाज मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए जोड से बोलो मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए मोदी जी वन डेशन वन डेशन कार्ट लाए पतनी यहाँ अनाज ले ले पती वहाँ अनाज ले ले माबाप यहाँ अनाज ले ले बेटा गुजरात में मुंबई में जहां है ले ले मगर नभीन भाबो वन डेशन वन डेशन कार्ट नहीं करते हैं क्यूंकि बेटे का जो अनाज बचा है ना बेटे का वो चाहू करने के लिए इनके अफसर बेटे हैं मैं आज कह कर जाता हूं एक तारिक को परिणा माते ही भाजपा सरकार वन डेशन वन डेशन कार्ट को लागू करने का काम करेगी लागू करेगी भाईयो बेनो आज गाउं गाम में पानी की समस्या है इसलिए नवीन बाबू का विरोध हो रहा है गाउं गाउं में बिजली की समस्या है इसलिए नवीन बाबू का विरोध हो रहा है सडक नहीं है इसलिए विरोध हो रहा है बेरोजगारी के कारन पलायन है इसलिए विरोध हो रहा है मैं आपको कहता हूँ सालों से आपने नवीन बाबु को बिठाया पांच साल भाजपा को दे दीजे और इस्था से किसी बेटे को और इस्था के बाहर रोजगारी के लिए नहीं जाना पड़ेगा नहीं जाना पड़ेगा भाईो बेहनों एक गन्ना का क्षेत्र है पानी के अबाव में गन्ना नहीं होता है गन्ना मिले बंद हो गई मैं आपको कहता हूँ ओडिसा में पानी के बंडार है इरिगेशन की व्यवस्ता नहीं है सिंचाई की व्यवस्ता नहीं है भारतिये जनता पाटी सिंचाई की व्यवस्ता करेगी इथे नौल के कारखाने डालेगी और कॉपरिटिव बेजिस पर गन्ना मिल बना कर सब गन्ना के किसानों को सम्रूद करने का काम भारतिय जन्ता पार्टी करेगी भायो वेनो एक गंजाम नवीन बाबू काक्षेत रह नवीन बाबू 25 साल से मुख्यमंत्री है मगर मैं नवीन बाबू को पूछना चाहता हूँ नवीन बाबू गंजाम में एक भी फैक्टरी आया है क्या अरे आप बताओ भाया आया है क्या गंजाम वालों के गर में पीने का पानी पहुचा है क्या सिच्चाई की व्यास्ता हुई है क्या भायो बेनो कोल स्टोरेज भी नवीन बाबू नहीं बना पाए कोल स्टोरेज भी नहीं बना आज मैं कह कर जाता हूँ हमारी बेहन को जिता दो हमारे छे के छे विधायकों को जिता दो गंजाम जिले को देश का नंबर वन जिला बनाने का काम भार दिये जनका पाए बाईो बेनो केंद्र सरकार ने मोदी जी के नेतुरत में लगबग लगबग धेर सारे पैसे यहां भेजने का काम किया है कॉंग्रेस सरकार ने दस साल में एक लाख ऐकतालीस सजार करोड ऊप्यास भेजा था सिर्फ एक लाख एक तलीस अजर, दस साल में, मोधी जी ने दस साल में, चे लाख एक तीस अजार करोड रुप्या भेजने का काम किया है, भायों बेनों, सिर्फ पस्का की बात करता हूं, पांच लाग सैतालीस अजार गरों में सोचालाई बढाया चार लाग 53,000 गरों में पीने का पानी पहुचाया दो लाग किसानों को 6,000 रुपिया मिल रहा है और डेड़ लाग किसानों को हमने किसान विमा देने का काम किया है एक हजार करोड ग्रामी सडक के लिए खर्चा है और नबी करोड से भंजनगर असका निस्नल हाईवे को डबल करने का काम नरेंद्र मोधी सरकार कर रही है भाईो बैनो जन्दन योदना सो टका हुई है और मैं आज कह कर जाता हूँ तीन करोड लगपती दीदी भी भारतिय जन्ता पार्टी बनाने वाली है तीन करोड भाईो बैनो मुझे बताओ एक गरीबों के पैसे जो चिट फंड में गए हैं उनको लोटाना चाहिए या नहीं लोटाना चाहिए जोर से बोलो लोटाना चाहिए या नहीं लोटाना चाहिए ये नविन बाबु कुछ नहीं करते इनके आस्पासी ये लोग मैं बताता हूँ 18 महिने में जिनोंने गरीबों के चीटफन के पैसे खाए हैं इनको उल्टा लटका कर सीधा करने का काम ये भारतिय जनता था किसानों का दान 31 सो रुपिया क्विंटलम खरी देंगे और 48 गंटे में उसके पैसे किसानों को दे देंगे और ओरिसा की माताओ बैनों आपको पचास अजार का वाउचर दिया जाएगा आपके हाथ में ओना पती को पूछना नहीं है पचास अजार में से आपको जो खर्च करना है वो करकर अपने घर को सुविदा पूर्ण बनाना पंका भी ला सकते है इस्त्री भी ला सकते है फनिचर भी ला सकते है बच्चों का पढ़ाई लिखाई का साधन सामान भी आप ला सकते है हर दिदी को पचास हजार रुपिये का कैश वाउचर नरेंद्र मोधी सरकार देगी भाईो बेनो प्रतिक मच्छवारे को साल का दस हजार देंगे तेंदू पत्ता दो रुपिया प्रतिकोरी और उपर 35 परसंट बोनस देने का काम भारतिय जनता पार्टी करेगी बूनकर समाज को सभी लाबारतियों को तीन हजार रुपिया की मासिक सहायता देंगे यहाँ पर असका में एक टेक्स्ट्राइल पार्क बनाएंगे इसके साथ साथ डेड़ लाक खाली पदो पर मेरे ओडिया युवाओ की भरती करकर सरकारी नौकरी देने का काम भारतिय जनता पार्टी करेगी राउल के ला संबलपूर परादिप इंडस्टियल कोरिडर बनाएंगे भूने स्वर राउल कुला ब्रमपूरा बाले स्वर में आईटी पार्क बनाएंगे और गरीबों के पंद्रा लाक नए गर बनाने का भारतिय जनता पार्टी का वादा है सौ दिन के अंदर ही आयू सभी मान भारत योदना का पांच लाक का लाब देंगे और चतीस अजार नए बैड इतने अस्पताल बनाने का काम भारतिय जनता पार्टी करेगी और अंत में भायो बेनो रत्न बंदार का पारदर सी हिसाब पहले पेज पर एड़टाइज दे कर सभी महाप्रभू के भक्तों के सामने रख दिया जाएगा भायो बेनो ये पचीस साल ओरिसा के विकास के नक्से में घुम पचीस साल है मैं आज कहने आया हूँ उपर मोदी जी का कमल नीचे ओरिसा का कमल एड़बल कमल की सरकार ओरिसा में कमल पर मा लक्समी को लाकर समरूत बनाने का काम करने वादी है आज मैं असका की स्विशाल जनसभा को कहने आया हूँ भाईो बेनो मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाने के लिए लोक समावे हमारी दिदी को दिदी आ गया हो हमारी दिदी को वाट देना है और मुख्य मंत्री बनाने के लिए हमारे दोनों विदान सभा के प्रत्यासियों को भी वाट देना है मुझे बताओ उपर नीचे दोनों भाजपा सरकार बनाओगे क्या अरे जोर से बोलो बनाओगे कमल के दोनों मसीनों में कमल पर बटन दबाओगे जोर सबलो बनाओगे यहाँ बाजपा सरकार बनाओगे मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाओगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाए विजय के संकल्प की मुठी बीचे और प्रचंद आवाद से बोलिए जय जगना जय स्रीराम जय जय स्रीराम जय स्रीराम एवे अनुरूद करिये कुछाई भी आमार लोको सबाप्रार्थी अनिता अपा आउ बिधान सबाप्रार्थी नेलमाणी विसोई महदै स्री अजाई कुमार मिस्राजी श्री महेश महंती जी असका लोक सबाप्रार्थी अनिता सुपदर्शी जी अनिता जी आगे आई आई आप सूर्दा विधान सबा के प्रत्यासी नेलमाणी जी आग्याओ नेलमाणी जी भाई और बेनो श्री करजाई मंदीर खंबेश्वरी मंदीर भगवान पूर्च महादेव ये सब को प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुआत करता हूं कुरुष्ण चंद्र गजपती श्री ससी पुसन रहत और श्री भगवान साहू ये तीनों को प्रणाम करना चाहता हूं भाई और बेनो मैं सबसे पहले पूरे ओडिया जनता को बताना चाहता हूं कि मोदी जीने हमारे उतकल प्रदेश की आदिवासी बेटी बेहन द्रवपदी मुर्मु को राष्ट्रपती बना कर समग्र ओर इसा का सन्मान करने का काम प्याँ जी ट्वेंटी दिल्ली में हुआ बड़ा सम्मेलन हुआ दुनिया भर से नेता जी ट्वेंटी में आए मोदी जह जहां स्वागत कर रहे थे उसके पीछे हमारे ओरिश्चा का कोणार का सुर्य मंदीर का तस्वीर रख कर उत्कल प्रदेश को पूरी दुनिया में प्रसिद्ध करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है और भाईो बैनों ओरिया वीरता का प्रतिक पाई का संग्राम उसके लिए सिक्का और डाग टिकिट जारी करने का काम भी नरेंद्र मोदी जी ने किया है मोदी जी ने उडिया सन्मान के लिए धेर सारे काम किये है भाईो बैनो मोदी जी ने इस तत्स साल में पूरे देश को सन्मान दिलाने का काम किया है उनके पास से दस साल का ट्रेक रेकोर्ड भी है और पचीस साल देश को आगे ले जाने का एक रोड मैप भी है भाईो बेनो आज मैं यहां आया हूँ तब मैं आप सभी को पूछना चाहता हूँ मुझे बताईए अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था जोड से बोलिये बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था सत्तर सत्तर साल से एक कॉंग्रेश पार्टी राम मंदिर को अटका कर बैठी थी आपने मुदी जी को दूसरी बार प्रदान मंत्री बनाया मूदी जिने पाँची साल में केश्बी जीता भुमी पुजन भी किया और बाईश जन्वरी को प्राण प्रतिष्टा करकर जैश्री राम कर देश और जब पूरा देश राम मंदिर का ज़स्न मना रहा था तब इन नवीन बाबु की सरकार और इसा की जन्टा को राम जन्म भुमी के महोट्सव में सामिल नहीं होने देते थी इन्होंने अलग-अलग प्रकार से उतकल जन्टा को राम महोट्सव में सामिल होने से रोका मैं आद नवीन बाबु को कह कर जाता हूँ नवीन बाबो जो राम उत्सव को रोकता है ओडिशा की जनता इसी को कभी माप नहीं करती है कभी भाईयो वेनो मोदी जी ने देश को सुरच्षीद किया है यह पुरा देश नक्सलवाद से त्रस्त था मोदी जी ने दस साल के अंदर नक्सलवाद और आतंकवाद को समाप्ट करकर देश को सुरच्षीद करने का काम किया है कि दस साल तक कॉंग्रेश पार्टी की सरकार थी सोनिया मनमोहन की सरकार थी आए दिन बम दमाके होते थी पाकिस्तान से हरोज आलिया मालिया जमालिया आते थे बम दमाके करकर चले जाते थी मोदी जी आए पाकिस्तान ने फिर से फुलवामा में और उरी में हमला किया मगर इस बार मोदी जी ने दसी दिन में सर्जीकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में घुश कर आतंकवादियों को साप करने का काम नरेंद्र मोदी हमारा ओडिसा नकसलवाच से पिडित्था जारखन बिहार तेलंगना आंध्यप्रदेश मध्यप्रदेश महराष्ट मोदी जी ने दस साल के अंदर इस नकसलवाच को समाप्त करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया भायो बेनो ओरिसा के कई गरीब इलाकों में मोदी जी हर मैना हर व्यक्ति पांच किलो चावल भेचते हैं देश के 80 करोड लोगों को भेचते हैं ओरिसा को भी भेचते हैं गरीबों को चावल मिलता है या नहीं मिलता है अब नवीन बाबू क्या करते हैं वो चावल पर अपना थेला लगा देते हैं अपनी फोटो चाप देते हैं और गरीबों को कहते हैं ये चावल मैंने बेजा है अरे नविन बाबो ठेले से किसी का बेट नहीं भरता अगर देना है तो अंदर धाई किलो और चावल दे दो आपका भला होगा मगर मोदी की सरकार केंद्र में जो चल रही है वो चावल वाली सरकार है और नविन बाबू की सरकार ठेले वाली सरकार है भाईो बेनो मुझे बताओ ठेला कोई गरीब खा सकता है क्या अरे जोड से बोलो भूक लगे तो ठेले को खा सकते हो क्या अरे नविन बाबू ठेले की जगे डाई किलो चावल बेजो तो गरीब का पेट भरेगा मगर आप चिंता मत करो अब दूसरी बार नविन बाबू नहीं आने वाले है ओडिया जंता ने उनको बाई बाई टाटा कह दिया है बाई बाई टाटा के नवीन बाबू की जरुवत नहीं है यहां अब भारतिय जन्ता पार्टी का मुख्य मंत्री आने वाला है भाजपा सरकार बने नरेंद्र मोधी जी ने बारा करोड गरीबों के घर में सोचा लई बनाया माता और बेनों को सन्मान देने का काम किया चार करोड गरीबों को घर दिया दस करोड गरीबों को उजवला का कनेक्शन दिया चौदा करोड गरीबों को घर में नल से जल दिया और पचास करोड गरीबों को आयुसमान भारत की योजना दी मगर ओरिस्या को नहीं मिलता है मुझे बताओ असका वालो ओरिस्या के गरीब को पांच लाग तक का सभी स्वास्त का खर्चा मुफत में मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए अरे जोर से बोलो भाई मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए ये नवीन बाबु को लगता है आईश्मान भारत से उनकी लोग प्रियता खतम हो जाएगी मगर चिंता मत करो एक तारिक को नवीन बाबु जा रहे है और कमल आ रहा है एक जुन से ओरिसा के सभी गरीबों को और सतर साल से उपर के सभी लोगों को पाँच लाग तक का सभी प्रकार का अस्पताल का खर्चा हम माप करने वाले हैं भाईो बेनों माप करने ये पचीस साल में नवीन बाबु ने ओरिसा को पचास साल पीछे ठकेल दिया है आज गुजरात देखे राजस्तान मध्यपदेश देखे एक भी गाउँ ऐसा नहीं है जहां रोड नहीं है ओरिसा में आज भी 6412 गाउँ है जहां रोड नहीं है आप ओरिसा में कमल फुल की सरकार बना दो दो साल में हर गाउँ में रोड बनाने का काम नरेंद्रमोदी जी करेंगे नरेंद्रमोदी जी ओरिसा के किसान की आए समग्र देश में कम है क्यों कम है इनके चावल ओने पोने दाम में बिकते हैं यह हमारा चत्तीस गड आपके पास का प्रदेश भाजपा सरकार बनी चत्तीस गड में इकतीसो रूपया क्विंटल चावल सरकार खरीती है भाईो बैनो और इसा के किसानों मैं कह कर जाता हूँ मैं कह कर जाता हूँ कि छत्तीस गड का किसान का एक एक दाना हम इकतीसो रूपया दान का एकतीसो रूपया क्विंटल खरीतने का काम ये भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार करेगी भाईो बेनो 19 में 3.5 प्रतिसत परिवारों को भी स्वच्छ जल मिलता था मोदी जी ने आगे बढ़ाया मगर अब भी 23 प्रतिसत लोग छुट गए हैं मैं ओरिस्टा की माताओं को क्या कर जाता हूं बादपास सरकार बना दो एक जुन के बाद हर घर में नल से जल देने का काम भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार करेगी भाईो बेनो मुझे बताओ मैं तो गुजरात से आता हूं देश के दुसरे हिस्से से आता हूं मगर औरिस्टा के उपर जेसे ही मेरा हवाई जा जाता है प्रभु जगन्नात को मेरा सर जुब जाता है समगर देश की जन्ता महा प्रभु का असिर्वातमती है और इस ओडिया में ओडिसा में नवीन बाबू की सरकार इसको परियतन स्थल बनाने में पड़िये मैं आज आपको कहता हूँ परिक्रमा प्रकल्प के नाम पर मठ मंदीर दोड़े महाप्रभु के चारो द्वार खुलते नहीं है बद्टों को तकलीप होती है मैं आज वादा करकर जाता हूँ हमारा मुख्यमंत्री सपट लेकर उसी दिन महाप्रभु के मंदीर के चारो द्वार खुल देगा इसको खुलते नहीं है भाईयो बेनो जगनात की मुर्ती को अपमानित किया जा रहा है और उसके रत्न बंडार की चावियो पर विवाद होता है भाईयो बेनो मुझे बताओ महाप्रभु का रत्न बंडार सुरक्सित रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए मैं आज कहना चाहता हूँ नवीन बाबु को अगर आप में जरा भी जाग रुकता है तो मुझे बताइए रत्न बंडार की ओरिजिनल चाविया कहा है डूप्लिकेट चाविया किस ने बनाई डूप्लिकेट चावियो से रत्न बंडार खोला गया या नहीं खोला गया उसकी जाँच रिपोर्ट का क्या होगा आपकी सरकार किसको बचाना चाहती है ये महाप्रभु का जरत्न बंडार न केवल उतकल प्रदेश देश भर में दुनिया भर में महाप्रभु के भक्तों का स्रद्दा का कैंद्र है उसमें पारदर सिता आने चाहिए भायो बेनो मैं आपको वादा करकर जाता हूँ महाप्रभु के रत्न बंडार के जाँच रिपोर्ट का खुला सा हम छे दिन के अंदर कर देंगे सरकार बनने के छे दिन भायो बेनो आसका की प्रत्यासी हमारी बेहन खड़ी है हमारे दो विदान सभा प्रत्यासी खरे सरकार बने तो इनको चलानी चाहिए या अपसरोंने चलानी चाहिए जरा जोर से बोलो किसको चलानी चाहिए आपने नवीन बाबु को चुना मगर नवीन बाबू सरकार चला रहे है क्या अरे जोर से बोलो चला रहे है यहाँ पर बाबूों के हाथ में राज है अरे नवीन जी बाबूों के हाथ में देना था तो कोई ओडिया बाबू के हाथ में देते भईया बाहर के हाथ में की और ये नविन बाबु की सरकार में ये महान ओडिया भासा संस्कृति साहित्य जिसके लिए अनेक लोकों ने संगर्ष किया मदुसुदन जी का संगर्ष आत्पूरा देश याद करता है भायो बेनो वो महान ओडिया भासा संस्कृति और साहित्य पर ये अफसर साही ने सवाल या निसान लगाने का काम किया है मैं आपको कहकर जाता हूँ एक तारीको कमल फूल की सरकार बनाओ हम ओडिया भासा को अगले एक हजार साल तक जिन्दा रहे एसा लंबा आईश्यो देने का काम भारतिय जन्ता पार्टी को भायो वेनो वन नेशन वन डेशन काड ये असका से लाखो युवा देश भर्वे रोजगारी के लिए जाते उनको वहाँ सस्तानाज मुपतनाज मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए मोदी जी वन डेशन वन डेशन काड लाए पतनी यहां नाद ले ले पती वहां नाद ले ले माबाप यहां नाद ले ले बेटा गुजरात में मुंबई में जहां है ले ले मगर नवीन भाबो वन डेशन वन डेशन काड नहीं करते हैं क्यूंकि बेटे का जो अनाज बचा है ना बेटे का वो चाओ करने के लिए इनके अफसर बैठे हैं मैं आज कह कर जाता हूँ एक तारिक को परिणाम आते ही भाजपास सरकार वन डेशन वन डेशन काड को लागू करने का काम करेगी भाईो बेनो आज गाउं गाउं में पानी की समस्या है इसलिए नवीन बाबू का विरोध हो रहा है गाउं गाउं में बिजली की समस्या है इसलिए नवीन बाबू का विरोध हो रहा है सडक नहीं है इसलिए विरोध हो रहा है बेरोजगारी के कारण पलायन है इसलिए विरोध हो रहा है मैं आपको कहता हूँ सालों से आपने नवीन बाबु को बिठाया पांच साल भाजपा को दे दिजे और इसा से किसी बेटे को और इसा के बहार रोजगारी के लिए नहीं जाना पड़ेगा और इसा में पानी के बंडार है इरिगेशन की व्यवस्ता नहीं है सिंचाई की व्यवस्ता नहीं है भारतिय जनता पार्टी सिंचाई की व्यवस्ता करेगी इथे नौल के कारखाने डालेगी और कोपरिटी बेजीज पर गन्ना मिल बनाकर सब गन्ना के किसानों को सम्रूद करने का काम भारतिय जनता पार्टी करेगी भाईो बैनो एक गन्जाम नवीन बाबू का क्षेतर है नवीन बाबू पचीज साल से मुख्यमंत्री है मगर मैं नवीन बाबू को पूछना चाहता हूं नवीन बाबो गन्जाम में एक भी फैक्टरी आया है क्या? अरे आप बताओ भईया आया है क्या? गन्जाम वालो के गर में पीने का पानी पहुचा है क्या? शिच्चाई की वियस्ता हुई है क्या? भाईयो बैनो कोल्ड स्टोरेज भी नवीन बाबू नहीं बना पाये कोल्ड स्टोरेज भी नहीं बना आज मैं कह कर जाता हूं हमारी बेहन को जिता दो हमारे छे के छे विदायकों को जिता दो गंजाम जिले को देश का नंबर वन जिला बनाने का काम भार्दिये जनता था भायो बेनों केंद्र सरकार ने मोदी जी के नेत्रुतों में लगबग लगबग काम किया है कोंग्रेश सरकार ने 10 साल में एक लाख एकतालीस अजार करोर उप्या भेजा था सिर्फ एक लाख एकतालीस है दस साल में मोदी जी ने दस साल में 6,31,000 करोड रुपिया भेजने का काम किया है भाईो बेनो सिर्पस्का की बात करता हूँ 5,47,000 गरों में सोचालई बढाया 4,53,000 गरों में पीने का पानी पहुचाया 2,00,000 किसानों को 6,000 रुपिया मिल रहा है और 1,5,00,000 किसानों को हमने किसान विमा देने का काम किया है 1,000 करोड गरामिन सडक के लिए खर्चा है और 90 करोड से बंजनगर असका निस्नल हाईवे को डबल करने का काम नरेंद्र मोदी सरकार कर रही है भायो बेनो जन्दन योदना सो टका हुई है और मैं आज कह कर जाता हूँ 3 करोड लगपती दिदी भी भारतिय जन्दा पाटी बनाने वाली है 3 करोड बायो बेनो मुझे बताओ एक गरीबों के पैसे जो चिट फंड में गए है उनको लोटाना चाहिए या नहीं लोटाना चाहिए जोर से बोलो लोटाना चाहिए नहीं लोटाना चाहिए ये नविन बाबु कुछ नहीं करते इनके आस्पास ये लोग मैं बताता हूँ 18 महिने में जिनोंने गरीबों के चीट फन के पैसे खाए हैं इनको उल्टा लटका कर सीधा करने का काम ये भारतिय जनता हो था किसानों का दान 31 सो रुपिया क्विंटलम खरी देंगे और 48 गंटे में उसके पैसे किसानों को दे देंगे और ओरिसा की माताओ बैनों आपको पचास अजार का वाउचर दिया जाएगा आपके हाथ में ओना पती को पूछना नहीं है पचास अजार में से आपको जो खर्च करना है वो करकर अपने घर को सुविदा पूर्ण बनाना पंका भी ला सकते है इस्त्री भी ला सकते है फणिचर भी ला सकते है बच्चों का पड़ाई लिखाई का साधन सामान भी आप ला सकते है हर दिदी को पचास हजार रुपिये का कैस वाउचर नरेंद्र मोधी सरकार देगी भाईयो बेनो प्रतिक मचवारे को साल का दस हजार देंगे तेंदू पत्ता दो रुपिया प्रतिकोरी और उपर 35 परसंट बोनस देने का काम भारतिय जनता पार्टी करेगी बुनकर समाज को सभी लाबार्थियों को तीन हजार रुपिया की मासिक सहायता देंगे यहाँ पर असका में एक टेक्स्ट्राइल पार्क बनाएंगे इसके साथ साथ डेड़ लाख खाली पदो पर मेरे ओडिया युवाओ की भरती करकर सरकारी नौकरी देने का काम भारतिय जनता पार्टी करेगी राउल केला, संबलपूर, परादिप, इंडस्ट्रियल कोरिडर बनाएंगे भूने स्वर, राउल कुला, ब्रंपूरा, बाले स्वर में आईटी पार्क बनाएंगे और गरीबों के पंद्रा लाक नए गर बनाने का भारतिय जनता पार्टी का वादा है सौ दिन के अंदर ही आयू सभी मान भारत योधना का पाच लाग का लाब देंगे और चतीस अजार नए बैड इतने अस्पताल बनाने का काम भारतिय जनता पार्टी करेगी और अंत में भायो बेनो रत्न बंदार का पारदर सी हिसाब पहले पेज पर एड़टाइज दे कर सभी महाप्रभू के भक्तों के सामने रख दिया जाएगा भायो बेनो ये पचीस साल ओरिशा के विकास के नकसे में घुम पचीस साल है मैं आज कहने आया हूँ उपर मोदी जी का कमल नीचे ओरिशा का कमल ये डबल कमल की सरकार ओरिशा में कमल पर मा लक्समी को लाकर समरूत बनाने का काम करने बादी है आज मैं अस्का की स्विशाल जन सबा को कहने आया हूँ भायो बेनो मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाने के लिए लोग समावे हमारी दिदी को दिदी आ गया हो हमारी दिदी को वाट देना है और मुख्य मंत्री बनाने के लिए हमारे दोनों विदान सबा के प्रत्यासियों को भी वाट देना है मुझे बताओ उपर नीचे दोनों भाजपा सरकार बनाओगे क्या अरे जोड से बोलो बनाओगे कमल के दोनों मसीनों में कमल पर बटन दबाओगे जोर्जबलों बनाओगे यहां बादपास सरकार बनाओगे मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाओगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाए विजय के संकल्ब की मुठी बीचे और प्रचन्द आवाद से बोलिए जय जगनाँ जय स्री राम जय जय स्री राम स्री अजाई कुमार मिस्रा जी स्री महेश महुनती जी असका लोगसबा की हमारी अब्यर्थी बहन अनिता सुपदर्शी जी अनिता जी आगे आई आई आप सूर्दा विदान सभा के प्रत्यासी निल मनी जी आगे आओ निल मनी जी सनाके मुंडी के प्रत्यासी उत्तम पानी ग्रही जी और आज इस विशाल जन्सभा में आए हुए प्यारे भाईों बैनों माताओं और मेरे जिगर के टुकडे जैसे युवा मित्रों आप सभी को नमस्कार भाई और बैनों असका की ये पवित्र भुमी पर सबसे पहले मैं महाप्रभु जगन्नात को प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूँ मा कंकना देवी मा बनकेश्वरी मा तरण तारिनी स्रीकरज़ाई मंदीर खंबेश्वरी मंदीर भगवान पूर्च महादेव ये सब को प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुआत करता हूँ कुरुष्ण चंद्र गजपती श्री ससी पुसन रहत और श्री भगवान साहू ये तीनों को प्रणाम करना चाहता हूँ भाईयों बेनों मैं सबसे पहले पूरे ओडिया जंता को बताना चाहता हूँ कि मोदी जिने हमारे उतकल प्रदेश की आदिवासी बेटी बेहन द्रवपदी मुर्मु को राष्ट्रपदी बना कर समग्रव और इसा का सनमान करने का काम प्याएं जी ट्वेंटी दिल्ली में हुआ बड़ा सम्मेलन हुआ दुनिया भर से नेता जी ट्वेंटी में आये मोदी जहां स्वागत कर रहे थे उसके पीछे हमारे ओरिस्सा का कोणार का सुर्य मंदीर का तस्वीर रख कर उतकल प्रदेश को पूरी दुनिया में प्रसिद करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया और भाईो बेनो ओडिया वीर्ता का प्रतिक पाई का संग्राम उसके लिए सिक्का और डाक टिकिट जारी करने का काम भी नरेंद्र मोदी जी ने किया है मोदी जी ने उडिया सनमान के लिए धेर सारे काम किये हैं भाईो बेनो मोदी जी ने इस तस साल में पूरे देश को सनमान दिलाने का काम किया है उनके पास से दस साल का ट्रेक रेकोर्ड भी है और पचीश साल देश को आगे ले जाने का एक रोड मैप भी है भाईो बेनो आज मैं यहाँ आया हूँ तब मैं आप सभी को पूछना चाहता हूँ मुझे बताईए अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था जोड से बोलिये बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था सत्तर सत्तर साल से एक कॉंग्रेस पार्टी राम मंदिर को अटका कर बैठी थी आपने मोदी जी को दूसरी बार प्रधान मंत्री बनाया मोदी जी ने पाँची साल में केश भी जीता भुमी पुजन भी किया और बाईश जन्वरी को प्राण प्रतिष्टा करकर जै स्री राम कर दे और जब पूरा देश राम मंदिर का जस्न मना रहा था तब इन नविन बाबु की सरकार और इस्टा की जन्टा को राम जन्म भुमी के महोच्षव में सामिल नहीं होने देते थी इन्होंने अलग-अलग प्रकार से उतकल जन्टा को राम महोच्षव में सामिल होने से रोका मैं आग नविन बाबु को कह कर जाता हूँ नविन बाबो जो राम उत्सव को रोकता है ओडिसा की जनता इसी को कभी माप नहीं करती है कभी भाईयो वेनो मोदी जी ने देश को सुरक्सीत किया है ये पुरा देश नक्सलवाद से त्रस्ट था मोदी जी ने दस साल के अंदर नक्सलवाद और आतंकवाद को समाप्ट करकर देश को सुरक्सीत करने का काम किया है ये दस साल तक कॉंग्रेस पार्टी की सरकार थी सोनिया मनमोहन की सरकार थी आए दिन बम दमाके होते थी पाकिस्तान से हरोज आलिया मालिया जमालिया आते थे बम दमाके करकर चले जाते थी मोदी जी आए पाकिस्तान ने फिर से पुलवामा में और उरी में हमला किया मगर इस बार मोदी जी ने दसी दिन में सर्जीकल स्ट्राइक और एर्स्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में घुशकर आतंकवादियों को साप करने का काम नरेंद्र मोदी हमारा ओडिसा नकसलवाच से पिडित्था जारखन बिहार तेलंगना आंध्यप्रदेश मध्यप्रदेश महराष्ट मोदी जी ने दस साल के अंदर इस नकसलवाच को समाप्त करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया भाईो बेनो ओरिसा के कई गरीब इलाकों में मोदी जी हर मैना हर व्यक्ति पांच किलो चावल भेचते है देश के 80 करोड लोगों को भेचते है ओरिसा को भी बेचते है गरीबों को चावल मिलता है या नहीं मिलता है अब नवीन बाबू क्या करते है वो चावल पर अपना थेला लगा देते है अपनी फोटो चाप देते है और गरीबों को कहते है ये चावल मैंने बेजा है अरे नविन बाबो ठेले से किसी का बेट नहीं बरता अगर देना है तो अंदर धाई किलो और चावल दे दो आपका भला होगा मगर मोदी की सरकार केंदर में जो चल रही है वो चावल वाली सरकार है और नविन बाबु की सरकार ठेले वाली सरकार है ठेले वाली सरकार बाईो बेनों मुझे बताओ थेला कोई गरीब खा सकता है क्या अरे जोर से बोलो भूक लगे तो थेले को खा सकते हो क्या अरे नवीन बाबू थेले की जगे डाई किलो चावल बेजो तो गरीब का पेट भरेगा मगर आप चिंता मत करो अब दूसरी बार नवीन बाबू नहीं आने वाले हैं ओडिया सरकार ओडिया जनता ने उनको बाई-बाई टाटा कह दिया है बाई बाई टाटा चाहिए नवीन बाबू की जरुवत नहीं है यहां अब भारतिय जनता पार्टी का मुख्य मंत्री आने वाला है भाजपा सरकार बने नरेंद्र मोधी जी ने बारा करोड गरीबों के घर में सोचा लई बनाया माता और बेनों को सन्मान देने का काम किया चार करोड गरीबों को घर दिया दस करोड गरीबों को उजवला का कनेक्शन दिया चौदा करोड गरीबों को घर में नल से जल दिया और पचास करोड गरीबों को आयुसमान भारत की योजना दी मगर ओरिस्या को नहीं मिलता है मुझे बताओ असकावालों ओरिस्या के गरीब को पांच लाग तक का सभी स्वास्त का खर्चा मुफत में मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए अरे जोर से बोलो भाई मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए ये नविन बाबु को लगता है आईश्मान भारत से उनकी लोग प्रियता खतम हो जाएगी मगर चिंता मत करो एक तारिक को नविन बाबु जा रहे है और कमल आ रहा है एक जुन से ओरिशा के सभी गरीबों को और सतर साल से उपर के सभी लोगों को पांच लाग तक का सभी प्रकार का अस्पताल का खर्चा हम माप करने वाले हैं बाईयो बेनों माप में यह 25 साल में नवीन बाबु ने ओरिशा को 50 साल पीछे ठकेल दिया है आज गुजरात देखे राजस्तान मध्यप्रदेश देखे एक भी गाव ऐसा नहीं है जहां रोड नहीं है ओरिशा में आज भी 6412 गाव है जहां रोड नहीं है आप ओरिशा में कमल फुल की सरकार बना दो दो साल में हर गाव में रोड बनाने का काम नरेंद्रमोदी जी करेंगे नरेंद्रमोदी ओरिशा के किसान की आय समग्रदेश में कम है क्यों कम है इनके चावल ओने पोने दाम में बिक्ते है यह हमारा 36 गाड आपके पास का प्रदेश भाजपा सरकार बनी 36 गड में 31 सो रूपया क्विंटल चावल सरकार खरीती है भाईयो बैनो ओरिशा के किसानों मैं कह कर जाता हूँ मैं कह कर जाता हूँ कि 36 गड का किसान का एक एक दाना हम 31 सो रूपया धान का 31 सो रूपया क्विंटल खरीदने का काम यह भारतिय जनता पार्टी की सरकार करे दिए भाईयो बैनो 19 में 3.5 प्रतिसत परिवारों को भी स्वच्छ जल मिलता था मोदी जिने आगे बढ़ाया मगर अब भी 23 पतिसत लोग छुट गए है मैं ओरिस्सा की माताओं को कह कर जाता हूँ बादपा सरकार बना दो एक जुन के बाद हर घर में नल से जल देने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार करे दिए भाईयो बैनो मुझे बताओ मैं तो गुजरात से आता हूँ देश के दूसरे हिस्से से आता हूँ मगर ओरिस्सा के उपर जेसे ही मेरा हवाई जा जाता है प्रभु जगन्नात को मेरा सर जुब जाता है भाईयो बैनो जुब समगर देश की जंता महाप्रभु का असिरवात मत्ती है और ओडिया में ओडिसा में नभीन बाबु की सरकार इसको परियटन स्थल बनाने में पड़िये मैं आज आपको कहता हूँ परिक्रमा प्रकल्प के नाम पर मठ मंदीर जोड़े महाप्रभु के चारो द्वार खुलते नहीं है भक्तों को तकलीप होती है मैं आज वादा करकर जाता हूँ हमारा मुख्यमंत्री सपट लेकर उसी दिन महाप्रभु के मंदीर के चारो द्वार खुल देगा इसको खुलते नहीं भाईयो बेनो जगनात की मुर्ती को अपमानित किया जा रहा है और उसके रत्न बंडार की चाबियो पर विवाद होता है भाईयो बेनो मुझे बताओ महाप्रभु का रत्न बंडार सुरक्सित रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए मैं आज कहना चाहता हूँ नवीन बाबु को अगर आप में जरा भी जाग रुकता है तो मुझे बताइए रत्न बंडार की ओरिजिनल चाबिया कहा है डूप्लिकेट चाबिया किस ने बनाई डूप्लिकेट चाबियो से रत्न बंडार खोला गया या नहीं खोला गया उसकी जाँच रिपोर्ट का क्या होगा आपकी सरकार किसको बचाना चाहती है ये महाप्रभु का जरत्न बंडार न केवल उत्कल परदेश देश बर में दुनिया बर में महाप्रभु के भक्तों का स्रद्दा का कैंद्र है उसमें पारदर सिता आने चाहिए भायो बेनो मैं आपको वादा करकर जाता हूँ महाप्रभु के रत्न बंडार के जाँच रिपोर्ट का खुला सा हम छे दिन के अंदर कर देंगे सरकार बनने के छे दिन भायो बेनो आसका की प्रत्यासी हमारी बेहन खड़ी है हमारे दो विदान सबा प्रत्यासी खरे सरकार बने तो इनको चलानी चाहिए या अप्षरों ने चलानी चाहिए जरा जोर से बोलो किसको चलानी चाहिए आपने नवीन बाबु को चुना मगर नवीन बाबू सरकार चला रहे है क्या अरे जोर से बोलो चला रहे है यहाँ पर बाबू के हाथ में राज है अरे नवीन जी बाबू के हाथ में देना था तो कोई ओडिया बाबू के हाथ में देते भईया बाहर के हाथ में की और ये नवीन बाबु की सरकार में ये महान ओडिया भासा संस्कृति साहित्य जिसके लिए अनेक लोगों ने संगर्ष किया मदुसुदन जी का संगर्ष अज़ पूरा देश याद करता है भायो बेनो वो महान ओडिया भासा संस्कृति और साहित्य पर ये अफसर साही ने सवाल या निसान लगाने का काम किया है मैं आपको कहकर जाता हूँ एक तारिक को कमल फूल की सरकार बनाओ हम ओडिया भासा को अगले एक हजार साल तक जिन्दा रहे एसा लंबा आईश्यो देने का काम भारतिय जन्ता पार्टी को भायो वेनो वन नेशन वन डेशन कार्ट ये असका से लाखो युवा देश भर्वे रोजगारी के लिए जाते उनको वहाँ सस्तानाज मुपतनाज मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए मोदी जी वन डेशन वन डेशन कार्ट लाए पतनी यहाँ नाद ले ले पती वहाँ नाद ले ले माबाप यहाँ नाद ले ले बेटा गुजरात में मुंबई में जहां है ले ले मगर नभीन भाबो वन डेशन वन डेशन कार्ट नहीं करते हैं क्यूंकि बेटे का जो अनाज बचा है ना बेटे का वो चाहू करने के लिए इनके अफसर बैठे हैं मैं आज कह कर जाता हूँ एक तारिक को परिणा माते ही भाजपास सरकार वन डेशन वन डेशन कार को लागू करने का काम करेगी भाईो बेनो आज गाउं गाम में पानी की समस्या है इसलिए नवीन बाबू का विरोध हो रहा है गाउं गाम में बिजली की समस्या है इसलिए नवीन बाबू का पलायन है इसलिए विरोध हो रहा है मैं आपको कहता हूं सालों से आपने नवीन बाबू को बिठाया 5 साल भाजपा को दे दिजे और इससा से किसी बेटे को और इस्वा के बाहर रोजगारी के लिए नहीं जाना पड़ेगा नहीं जाना पड़ेगा भायो बेनों एक गन्ना का खशेत्र है पानी के अबाव में गन्ना नहीं होता है गन्ना मिले बंद हो गई मैं आपको कहता हूँ ओडिसा में पानी के भंडार है इरिगेशन की व्यवस्ता नहीं है सिंचाई की व्यवस्ता नहीं है भारतिय जनता पाटी सिंचाई की व्यवस्ता करेगी इठेनोल के कारखाने डालेगी और कॉपरिटी बेजीज पर गन्ना मिल बनाकर सब गन्ना के किसानों को सम्रूद करने का काम भारतिय जनता पाटी करेगी भाईयो बेनो एक गन्जाम नवीन बाबू का खेतर है नवीन बाबू पचीज साल से मुख्य मंत्री है मगर मैं नवीन बाबू को पूछना चाहता हूं नवीन बाबो, गंजाम में एक भी फैक्टरी आया है क्या? अरे आप बताओ भईया आया है क्या? गंजाम वालों के गर में पीने का पानी पहुचा है क्या? सिच्चाई की व्यस्ता हुई है क्या? भाईयो बेनो, कोल्ड स्टोरेज भी नवीन बाबो नहीं बना पाए, जाता हूँ, हमारी बेहन को जिता दो, हमारे छे के छे विदायकों को जिता दो, गंजाम जिले को देश का नंबर वन जिला बनाने का काम भाईयो बेनो, केंद्र सरकार ने, मोदी जी के नेत्रुतों में, लगबग लगबग, धेर सारे पैसे, यहां भेजने का काम किया है, कॉंग्रेस सरकार ने, दस साल में, एक लाख एकतालीस सजार करोर रुपया भेजा था, सिर्प एक लाख एकतालीस सजार, दस साल में, मोदी जी ने 10 साल में 6,31,000 करोड रुपिया भेजने का काम किया है भाईो बैनों सिर्पस्का की बात करता हूँ 5,47,000 गरों में सोचालय बढ़ाया 4,53,000 गरों में पीने का पानी पहुचाया 2,00,000 किसानों को 6,000 रुपिया मिल रहा है और 1,5,00,000 किसानों को हमने किसान विमा देने का काम किया है 1,000 करोड गरामिन सडक के लिए खर्चा है और 90 करोड से बंजनगर असका निशनल हाईवे को डबल करने का काम नरेंद्र मोधी सरकार कर रही है भायो बेनों जन्दन योदना सो टका हुई है और मैं आज कह कर जाता हूँ 3 करोड लगपती दीदी भी भारतिय जन्ता पाटी बनाने वाली है 3 करोड भायो बेनों मुझे बताओ ये गरीबों के पैसे जो चिट फंड में गए हैं उनको लोटाना चाहिए या नहीं लोटाना चाहिए जोड से बोलो लोटाना चाहिए या नहीं लोटाना चाहिए ये नविन बाबु कुछ नहीं करते इनके आस्पासिये लोग मैं बताता हूँ 18 महिने में जिनोंने गरीबों के चीटफन के पैसे खाए हैं इनको उल्टा लटका कर सीधा करने का काम ये भारतियों बनता होता है किसानों का दान 3100 रुपिया क्विंटलम खरी देंगे और 48 गंटे में उसके पैसे किसानों को दे देंगे और ओरिसा की माताओ वेनो आपको पचास अजार का वाउचर दिया जाएगा आपके हाथ में ओना पती को पूछना नहीं है पचास अजार में से आपको जो खर्च करना है वो करकर अपने घर को सुविदा पूर्ण बनाना पंका भी ला सकते है इस्त्री भी ला सकते है फनीचर भी ला सकते है बच्चों का पड़ाई लिखाई का साधन सामान भी आप ला सकते है हर दिदी को पचास हजार रुपिये का प्रतिक मच्छवारे को साल का दस अजार देंगे तेंदू पत्ता दो रुपिया प्रतिकोरी और उपर 35% बोनस देने का काम भारतिय जनता पार्टी करेगी बुनकर समाज को सभी लाबार्थियों को तीन हजार रुपिया की मासिक सहायता देंगे यहाँ पर असका में एक टेक्स्ट्राइल पार्क बनाएंगे इसके साथ साथ डेड़ लाक खाली पदो पर मेरे ओडिया युवाओ की भरती करकर सरकारी नौकरी देने का काम भारतिय जनता पार्टी करेगी राउल केला संबलपूर परादिप इंडस्ट्रियल कोरिड़ बनाएंगे भूने स्वर राउल कुला ब्रंपूरा बाले स्वर में आईटी पार्क बनाएंगे और गरीबों के पंद्रा लाक नए गर बनाने का भारतिय जनता पार्टी का वादा है सौ दिन के अंदर ही आयुशवि मान भारत योदना का पाँच लाक का लाब देंगे और चतीस अजार नए बैड इतने अस्पताल बनाने का काम भारतिय जनता पार्टी करेगी और अंत में भायो बेनो रत्न बंदार का पारदर सी हिसाब पहले पेज पर एड़टाइज दे कर सभी महाप्रभू के भक्तों के सामने रख दिया जाएगा भायो बेनो ये पचीस साल ओरिशा के विकास के नक्से में गुम पचीस साल है मैं आज कहने आया हूँ उपर मोदी जी का कमल नीचे ओरिसा का कमल एडबल कमल की सरकार ओरिसा में कमल पर मा लक्समी को लाकर समरूत बनाने का काम करने वाली है आज मैं अस्का की स्विशाल जनसभा को कहने आया हूँ भाईो बैनो मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाने के लिए लोग समावे हमारी दिदी को दिदी आगया हूँ हमारी दिदी को वाट देना है और मुख्य मंत्री बनाने के लिए हमारे दोनों विदान सभा के प्रत्यासियों को भी वाट देना है मुझे बताओ उपर नीचे दोनों भाजपा सरकार बनाओगे क्या रे जोड से बोलो बनाओगे कमल के दोनों मसीनों में कमल पर बटन दबाओगे जोड से बोलो बनाओगे यहां भाजपा सरकार बनाओगे मुदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाओगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाईए विजाई के संकल्ब की मुठी बीचे और प्रचन्द आवाद से बोलिए जय जगनार जय स्री राम जय जय स्री राम स्री अजाई कुमार मिस्रा जी स्री महेश महानती जी असका लोगसभा की हमारी अभ्यर्थी बहन अनिता सुपदर सी जी अनिता जी आगे आई है सूर्दा विदान सभा के प्रत्यासी नील मनी जी आगे आओ नील मनी जी सनाके मुंडी के प्रत्यासी उत्तम पानी ग्रही जी और आज इस विशाल जन्सभा में आए हुए प्यारे भाईों बैनों माताओं और मेरे जिगर के टुकड़े जैसे युवा मित्रों आप सभी को नमस्कार भाई और बैनों असका की ये पवित्र भुमी पर सबसे पहले मैं महाप्रबु जगन्नात को प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूँ मा कंकना देवी मा बंकेश्वरी मा तरण तारिनी स्री करजाई मंदीर खंबेश्वरी मंदीर भगवान पूर्च महादेव ये सब को प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुआत करता हूँ कुष्ण चंद्र गजपती, स्री ससी पुसन रहत और स्री भगवान साहू ये तीनों को प्रणाम करना चाहता हूँ भाईो बेनों मैं सबसे पहले पूरे ओडिया जंता को बताना चाहता हूँ कि मोदी जी ने हमारे उतकल प्रदेश की आदिवासी बेटी बेहन द्रवपदी मुर्मु को राष्ट्रपदी बना कर समग्र ओरिशा का सन्मान करने का काम प्याँ जी ट्वेंटी दिल्ली में हुआ बड़ा सम्मेलन हुआ दुनिया भर से नेता जी ट्वेंटी में आये मोदी जहां स्वागत कर रहे थे उसके पीछे हमारे ओरिशा का कोणार का सुर्य मंदीर का तस्वीर रख कर उतकल प्रदेश को पूरी दुनिया में प्रसिद्ध करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया और भाईो बेनो ओडिया वीरता का प्रतिक पाई का संग्राम उसके लिए सिक्का और डाग टिकिट जारी करने का काम भी नरेंद्र मोदी जी ने किया है मोदी जी ने उडिया सन्मान के लिए धेर सारे काम किये हैं भाईो बेनो मोदी जी ने इस तनस साल में पूरे देश को सन्मान दिलाने का काम किया है उनके पास से दस साल का ट्रेक रेकोर्ड भी है और पचीस साल देश को आगे ले जाने का एक रोड मैप भी है भाईो बेनो आज मैं यहां आया हूँ तब मैं आप सभी को पूछना चाहता हूँ मुझे बताईए अयो त्या में राम मंदिर बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था जोड से बोलिये बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था सत्तर सत्तर साल से एक कॉंग्रेश पार्टी राम मंदिर को अठका कर बैठी दी आपने मोदी जी को दूसरी बार प्रदान मंत्री बनाया मोदी जी ने पाँची साल में केश भी जीता भुमी पुजन भी किया और 22 जन्वरी को प्राण प्रतिष्टा करकर जैश्री राम कर दे और जब पूरा देश राम मंदिर का जस्न मना रहा था तब इन नविन बाबु की सरकार ओरिस्टा की जन्टा को राम जन्म भुमी के महोट्सव में सामिल नहीं होने देते थी इन्होंने अलग अलग प्रकार से उतकल जन्टा को राम महोट्सव में सामिल होने से रोका मैं आग नविन बाबु को कह कर जाता हूँ नविन बाबो जो राम उत्सव को रोकता है ओडिसा की जनता इसी को कभी माप नहीं करती है कभी भाईो वेनो मोदी जी ने देश को सुरचीत किया है यह पुरा देश नक्सलवाद से त्रस्ट था मोदी जी ने दस साल के अंदर नक्सलवाद और आतंकवाद को समाप्ट करकर देश को सुरचीत करने का काम किया है यह दस साल तक कॉंग्रेस पार्टी की सरकार थी सोनिया मनमोहन की सरकार थी आए दिन बम दमाके होते थी पाकिस्तान से हरोज आलिया मालिया जमालिया आते थे बम दमाके करकर चले जाते थी मोदी जी आए पाकिस्तान ने फिर से पुलवामा में और उरी में हमला किया मगर इस बार मोदी जी ने दसी दिन में सर्जिकल स्ट्राइक और एर्स्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में घुशकर आतंकवादियों को साप करने का काम नरेंद्र मोदी हमारा ओडिसा नकसलवाचे पिडित्था जारखन बिहार तेलंगाना आंध्यप्रदेश मध्यप्रदेश महराष्ट मोदी जी ने दस साल के अंदर इस नकसलवाच को समाप्त करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया भायो बेनो ओरिसा के कई गरीब इलाकों में मोदी जी हर मैना हर व्यक्ति पांच किलो चावल भेजते हैं बेज किए सिंद मोदी